चलिए देखते हैं कि कैसे हम two letter word से थ्री लेटर वर्ड्स को आराम से बना सकते हैं। जैसे कि हम अगर हम लेते हैं ए एम, ए का प्रोनाउंसिएशन होता है ए, एम का होता है म, ए म, ए म। अगर हम इसके आगे जे लगा देते हैं तो बनेगा J plus A M. J को कहते हैं ज, ए को कहते हैं ए, एम को कहते हैं म। ए एम को तो हमको पता है एम, और जे लगा दिया जैम। देख रहे हैं कितना आसानी से हम इसको प्रोनाउंशिएट कर पा रहे हैं एकदम। उसी तरह H plus A M ham, H को ह बोलते हैं, M M ham. R A M, R plus A M, A M M, R को र, र एम, र एम, रैम। इसी तरह आप बच्चों को ईजिली पढ़ना सिखा सकते हैं two letter words. Hello friends, welcome back to my channel. जैसा कि मैंने बोला था कि मैंने phonics की एक सीरीज़ स्टार्ट की है, तो आज है सेकेंड video जिसमें हम सीखेंगे कि कैसे two letter words को बच्चे को पढ़ना सिखाते हैं। two letter words में टू alphabet होते हैं जिसको ज्वाइन करके हम प्रोनाउंशिएट करते हैं। phonics की हेल्प से बच्चे इसको क्लियरली बोलते हैं और इसका सही उच्चारण।
तो चलिए दोस्तों टू वर्ड स्टार्ट करते हैं। बट टू वर्ड स्टार्ट करने से पहले हमको A to Z के हिंदी साउंड्स पता होने चाहिए, जिस पे मैंने लास्ट video बनाया, आप चाहे तो उसको देख सकते हैं। जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चाहे तो उसको चेकआउट कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे मैंने ए से जेड तक के हिंदी साउंड लिख के रख लिए हैं। अब हम इसी की हेल्प से टू लेटर को कंबाइन करके पढ़ेंगे।
A S, A S, S S, A T, A T, A T, A D, A T, A D, A N, A N, G O, G को कहते हैं ग, ओ को कहते हैं ओ, गो, गो। दोस्तों इसी तरह बहुत सारे वर्ड्स होते हैं two letter words में, तो आप इसके लिए एक बुक परचेज़ कर लें, ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा क्योंकि बहुत सारे two letter words हैं जितने मैं आपको बता नहीं पाऊँगी। बस मैंने आपको एक आइडिया दे दिया कि आप ऐसे सामने एक chart रखें जिससे बच्चों को जो पढ़ना है वो उसका हिंदी में साउंड जो होता है वैसे बता के आप बच्चों से पढ़वाएं, तो फिर अगर उनका टू वर्ड्स पे कमांड बन जाएगा तो वो थ्री वर्ड्स ईजिली बोल पाएंगे। तो तो दोस्तों कैसा लगा आपको video, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर किसी तरह का कोई डाउट है या फिर कोई क्वेश्चन है तो उसके लिए आप ज़रूर कमेंट करें, और इसके लिए कर लीजिए मेरे चैनल को subscribe ताकि इस तरह की और भी अच्छी अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। Thank you friends.